मार्च महीने की शुरुआत में पिछले वर्ष सोयाबीन के भाव पचपन सौ के लगभग थे, लेकिन इस साल सीजन की शुरुआत से ही लेकर अब तक सोयाबीन के भाव में लगातार गिरावट आ रही है। इस समय सोयाबीन के भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात छियालीस सौ से कम है। मंडियों में सोयाबीन इस समय तैंतालीस सौ से पैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के आसपास बिक रही है। सोयाबीन के भाव की अगर पिछले साल से तुलना की जाए तो इस साल एक हजार रुपये प्रति क्विंटल से ज़्यादा की गिरावट आ चुकी है। सोयाबीन के भाव में इतनी बड़ी गिरावट के कई कारण जिम्मेदार हैं। सोयाबीन के भाव लगातार कम होने के कारण अब किसानों का सोयाबीन के प्रति मोह भंग होने लगा है। ऐसे में अब, अब किसान सोयाबीन की विकल्प फसल की तलाश करने में जुट गए हैं, लेकिन फिलहाल वैकल्पिक फसल उपलब्ध न होने के कारण मजबूरन किसान खरीफ के दौरान सोयाबीन की खेती करेंगे। ऐसे में किसानों और व्यापारियों के बीच यह सवाल उठ रहा है कि आने वाले समय में सोयाबीन के भाव की क्या स्थिति रहेगी। दरअसल विदेशों में खासकर ब्राजील, अर्जेंटीना और अमेरिका में सोयाबीन की खेती अधिक होती है। ब्राजील और अर्जेंटीना में सोयाबीन की लागत कम और पैदावार ज़्यादा होती है, जिसके कारण वहां पर सोयाबीन के भाव कम रहते हैं। इस समय ब्राजील में सोयाबीन के भाव लगभग अठतीस डॉलर प्रति क्विंटल अर्थात भारतीय रुपए में तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस रुपये प्रति क्विंटल के आसपास हैं। यही कारण है कि भारत में सोयाबीन की खेती विदेशी सोयाबीन की खेती की तुलना में पिछड़ी हुई है, जिसके कारण यहाँ पर लागत ज़्यादा और उत्पादन कम होता है। विदेशों में भाव कम होने के कारण सोयाबीन प्लांट संचालक विदेशों से सोयाबीन आयात करते हैं, जिसका नतीजा ये निकलता है कि देश में सोयाबीन के भाव में बड़ी गिरावट आने लगती है। वहीं होली और रमज़ान के त्यौहार को देखकर सोया तेलों में हल्की तेजी बाजारों में देखने को मिली है, लेकिन बावजूद इसके सोयाबीन के भाव नहीं बढ़ पाए। इसका कारण ये रहा कि प्लांट विदेशों से सोयाबीन आयात कर रहे हैं। दूसरी ओर सोया डीओसी की निर्यात पड़तल न लगने से प्लांट क्रशिंग कम मात्रा में कर रहे हैं। ऐसे में सोयाबीन MSP से नीचे बिक रही है और आयात भी बना हुआ है। दरअसल विदेशी बाजारों में सोया मील के भावों में लगातार गिरावट आ रही है और अंतर्राष्ट्रीय बाजार घटने से घरेलू सोया मील के निर्यात में पड़तल में और अधिक जोखिम बढ़ती जा रही है। ऐसे में देश में सोयाबीन के भाव MSP से नीचे होने के बाद महाराष्ट्र के प्लांटों ने विदेशों में एडवांस सौदे कर लिए हैं और जिसके चलते जानकारों का मानना है कि कुछ महीनों में सोयाबीन के भाव में फिलहाल वर्तमान जैसी स्थिति ही बनी रहेगी। वहीं प्राप्त जानकारी के अनुसार ब्राजील में सोयाबीन की कटाई 33 प्रतिशत से अधिक हो चुकी है। इस वजह से अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में सोयाबीन के भाव तीन साल के निचले स्तर पर जा पहुंचे हैं। ऐसे में अनुमान है कि अगले आने वाले दिनों में sarson की आवक भरपूर मात्रा में होने के बाद खाद्य तेलों की सप्लाई काफ़ी सुगम हो जाएगी। इसी दौरान विदेशों से खाद्य तेलों का आयात भी बढ़ जाएगा, जिसके चलते फिलहाल सोयाबीन की कीमतों में तेजी आने की उम्मीद काफ़ी कम है। Bureau report, market times TV.